दोस्तों, मैं हूं दीपेश और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel vacancy searcher. दोस्तों, आज हम जिस वैकेंसी की बात कर रहे हैं वह वैकेंसी है रेलवे में आई रेल फैक्ट्री यानी रेल इंजन कारखाना बनारस में आई Apprentice का जॉब। जी हाँ दोस्तों, Apprentice का वैकेंसी हालांकि ITI पास लोग के लिए होता है, लेकिन आज जो हम बात करने वाले इस वीडियो में कुछ पद ITI पास के लिए है और बहुत सारे पद ऐसे भी है जिसमें कि ITI पास नहीं चाहिए। जरूरी नहीं कि ITI पास होनी चाहिए, Non-ITI पद के लोग भी उसको फिल कर सकते हैं। तो चलिए, यदि आपको Non-ITI पद या फिर ITI के आप स्टूडेंट हैं या आपके घर में कोई बच्चे हैं तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें, चाहे जो भी कंटेंट आपको चाहिए होता है फॉर्म भरने से पहले वो आपको इसमें मिल पाए। यदि आपको वैकेंसी संबंधित या फिर इग्नू या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन संबंधित आपको इन्फॉर्मेशन फटाफट चाहिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी दबा लीजिए, ताकि आपको आने वाली जो भी नोटिफिकेशन हो आपको भी नोटिफिकेशन के माध्यम से सबसे पहले आपको यूट्यूब पे मिले, आप उससे लाभ उठा पाएँ। चलिए शुरू करते हैं, नोटिफिकेशन के ऊपर जाते हैं और उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं कि आपको क्या एज होनी चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन, कितने पद के लिए वैकेंसी, किस किस कैटेगरी में कितने पद के लिए वैकेंसी है, कितने पेमेंट, क्या प्रक्रिया होने वाले है, कब से कब तक इसके एप्लीकेशन को आप ऑनलाइन भर सकते हैं या फिर ऑफलाइन भर सकते हैं। तमाम जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाने वाला है। तो चलिए चलते हैं नोटिफिकेशन के ऊपर, लेकिन उससे पहले एक रिक्वेस्ट करेंगे आपसे कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को भी दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपको भी मिलते रहे। चलिए यूट्यूब के ऊपर चलिए आपको चलते हैं नोटिफिकेशन के ऊपर। देखिए दोस्तों, हम आ गए हैं नोटिफिकेशन के ऊपर, जहां कंप्लीट रूप से इसके ऊपर चर्चा करेंगे। देखिए, भारतीय रेल बनारस रेल इंजन कारखाना वाराणसी लिखा हुआ स्पष्ट रूप से। नोटिफिकेशन संख्या ये है और 26 मार्च को ये पब्लिश किया गया है। इसके बारे में यह स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है। पद कौन सा है, तो Apprentice का पद रहने वाला है, स्पष्ट रूप से लिखा गया है। इसके एप्लीकेशन को कब से कब तक कर सकता है, बहुत स्पीड में हम खींचेंगे और चाहिए कि आपको कंप्लीट नॉलेज बहुत कम समय में आपको दे दिया जाए। इसके एप्लीकेशन को आप छब्बीस अप्रैल तक शाम के पौने पाँच बजे तक कर सकते हैं। कि देखिए स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है यहाँ पर छब्बीस चार दो हज़ार बाईस सोलह बज के पैंतालीस मिनट, यानी कि आपको सोलह पैंतालीस बोले तो पौने पाँच, चार बज के पैंतालीस मिनट इसको बोलते हैं हम लोग। तो छब्बीस अप्रैल तक इसके फॉर्म को आप कंप्लीट भर लें। यदि आप थोड़ा बहुत के लिए चूक जाते हैं बोले तो यदि आप पेमेंट करके रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, पेमेंट कर लेते हैं, सिर्फ आपको डॉक्यूमेंटेशन बच जाती है, डॉक्यूमेंट आपका अपलोड नहीं कीजिए, यदि छूट जाता है तो आपको 28 तक यानी कि दो दिन का और भी आपको समय दे दिया जाता है, उसी दो दिन में इसके एप्लीकेशन को आप कर लेंगे। यानी कि आपको सिर्फ डॉक्यूमेंटेशन छोड़ करके कंप्लीट चीज़ों को आप 26 को तक में आप कर ले, पौने पाँच बजे शाम तक में, और दो दिन के बाद आप डॉक्यूमेंट कर ले। कोई ज़रूरी नहीं कि आप दो दिन के बाद ही करें, यदि इन केस आपका छूटता है, यदि आप चाहे तो वन टाइम भी कंप्लीट पेमेंट को आप कंप्लीट प्रोसेस को आप कर सकते हैं। यदि आपका छूटता है तो ही आपका आगे वो चीज़ दो दिन के बाद कर सकते हैं, नहीं तो आपको नहीं करना है।
इसके अलावा हम और भी बात कर लेते हैं, देखिए कुछ कुछ चीज़ों के बारे में जो कि आपको जानना ज़रूरी है। यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ स्पष्ट रूप से, कितने कितने सीट के लिए कितने वैकेंसी है। यहाँ पर पहले बात कर लेते हैं, यहाँ पर देखिए बैच जो कि ITI एवं Non-ITI दोनों पद के लिए पहले ही बता चुके हैं, ITI और Non-ITI दोनों पद के लिए इसमें वैकेंसी है आपको। उसके अलावा आपको किसमें कितना सीट है, देखिए प्रशिक्षण हेतु जो आपको ITI वाले बंधु भरेंगे वो तीन सौ सीट के लिए और Non-ITI के लिए आपको चौहत्तर सीट के लिए आप फॉर्म भर सकते हैं। यदि आप ITI पास नहीं है तो सेवेंटी फोर पद है आपके लिए, और यदि ITI पास है तो आपको तीन सौ पद आपके लिए है। उसके अलावा और भी आगे बढ़ के कंप्लीट जो भी चर्चाएं हम लोग करें कैटेगरी वाइज किसमें कितना सीट है वो भी आपको बताएंगे। लेकिन इससे पहले हम लोग बात कर लें ये एप्लीकेशन आपको किस प्रक्रिया से करना है, तो ये एप्लीकेशन आपको करना है ऑनलाइन प्रक्रिया के माध्यम से। जी हाँ दोस्तों, आपको ये ऑनलाइन के माध्यम से इसके एप्लीकेशन फॉर्म को भरना है। किसी कैफ़े में जा करके भरिए या फिर अपने मोबाइल से या फिर लैपटॉप से खुद से आप भी भर सकते हैं, कोई समस्या नहीं, बड़ी फॉर्म है नहीं ये चीज़। तो इसमें आपको ध्यान देने वाले कि ये ऑफलाइन नहीं, ये ऑनलाइन फॉर्म है। उसके अलावा रिक्ति रिक्तियाँ जो यहाँ पर दिया हुआ ITI एवं Non-ITI का विवरण आपको नीचे में दिया गया है। अभी हम चर्चा कर रहे थे सबसे पहले कि ITI पास जो भी कैंडिडेट के लिए सीट रखा गया यहाँ पर दिया गया, उसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। देखिए स्पष्ट रूप से यहाँ पर लिखा गया है जो कि रिक्ति है, यहाँ पर देखिए fitter के लिए कितना रखा गया है, तो कुल मिलाकर के एक सौ सात पद है fitter के, जो कि जो कि आपको ITI पास के लिए बहुत बेहतर ट्रेड में से एक आते हैं fitter, उसमें आपको एक सौ सात पद इसमें कुल मिलाकर के दिया गया है। वही यदि बात करें carpenter के लिए तो मात्र तीन पद दिया गया है। painter की बात करें जनरल में तो आपको सात पद दिया गया है। machinist की बात करें तो सिक्सटी सेवन है। और welder गैस एंड इलेक्ट्रॉनिक मतलब कि देखिए जी एंड ई मतलब कि गैस एंड इलेक्ट्रॉनिक दिया हुआ है पैंतालीस पद के लिए है। और electrician के लिए यहाँ पर जो है अच्छा खासा सेवेंटी वन पद दिया गया है। कुल मिलाकर के तीन सौ पद इसमें दिए गए हैं। देखिए यहाँ पर यदि एससी के लिए कुल पैंतालीस पद सभी ट्रेड मिलाकर के बाईस पद एसटी के लिए, इक्यासी पद ओबीसी के लिए, तीस पद आपको मिलेंगे ईडब्ल्यूएस के लिए, एक सौ बाईस पद आपको मिलेंगे जनरल के लिए, और तीन सौ यदि सबको जोड़ा जाए तो तीन सौ पद है जो कि सभी ट्रेड के मिलाकर के सभी कैटेगरी को मिला करके दिए गए। यदि इसमें टॉप की बात करें तो इसमें देखिए fitter को ही दिया गया मैक्सिमम वन जीरो सेवन और उसके बाद electrician को दिया गया है सेवेंटी वन। तो अच्छा खासा पद है। electrician भी अपने आप में बहुत अच्छा ट्रेड है जो कि आपको दो साल का सिलेबस में आता है, ITI का टॉप जो भी ट्रेड है उसमें से आते हैं। तो आपको ये तो ट्रेड ये थी आपको जो कि ITI पास के लिए, ये ITI पास के लिए था। अभी यहाँ पर हम बात करेंगे Non-ITI यानी कि जो ITI जो भी ट्रेड नहीं किए गए हैं उसके लिए कितने कितने पद है, इसके ऊपर भी अभी हम चर्चा करते हैं। देखिए।
लेकिन उससे पहले चर्चा करने से पहले इस जो एरिया में लिखा हुआ fitter, carpenter, painter, machinist, welder, electrician, ये सब लिखा हुआ है, इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। क्योंकि हमने बताया है कि ये जो है आपको नॉन ITI पास है, तो आप सोचेंगे कि भैया नॉन ITI पास यहाँ पर ITI का ट्रेड क्यों लिखा गया है। तो ये ट्रेड भैया आपके ट्रेड के लिए नहीं है, इस फील्ड में आप काम करेंगे, fitter वाले के साथ में आपको हेल्पर के तौर पर काम कराया जाएगा। जहाँ पर fitter वाले भैया काम करेंगे वहीं पर आपको काम करवाया जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए welder की बात कर लेते हैं, तो जो ट्रेंड है वही तो वेल्डिंग कर पाएंगे ना कुछ चीज़ों को। यदि आप वहाँ पे जाएंगे बिना ट्रेन ट्रेन किए हुए तो आप कैसे वेल्डिंग करेंगे? तो welder को भी तो हेल्पर चाहिए ना, तो वही आपको ये जो भी बंदे जाएंगे वो आपको उनका हेल्प करेंगे, इसीलिए वो है नॉन ITI, यानी कि बिना ITI वाले का काम क्या है, हेल्प करना सभी संबंधित में। तो आपको यहाँ पर carpenter है या फिर painter, machinist जो भी है, सब में आपको हेल्प करने हैं। तो आपको हम इसमें बता दें कि किसमें कितना पद है। देखिए यहाँ पर fitter की बात करें, fitter ट्रेड में यदि जाएंगे तो वो तीस है, यानी कम सीट है, तीस थर्टी कम नहीं होता है। बिना ITI वाले बंधु तीस है। fitter की यहाँ पर carpenter की बात करें तो कुछ भी नहीं है, और painter की बात करें तो कुछ भी नहीं है। machinist की यदि बात करें तो इसमें पंद्रह पद है सभी कैटेगरी मिला करके। किसमें कितना सीट है देखिए आप उसको स्पष्ट रूप से वीडियो से भी आप पास करके समझ दे सकते हैं। और welder की बात करें, गैस इलेक्ट्रिक, इसमें आपको ग्यारह पद है सभी को मिला करके। electrician की भी बात करें इसमें तो अट्ठारह पद दिए गए हैं सभी को मिला करके। और इसमें कुल मिलाकर के एससी को मिला है बारह पद, पाँच मिला है एसटी को, बीस मिला है ओबीसी को, ईडब्ल्यूएस को आठ मिला है, उनतीस मिला है जनरल को, चौहत्तर कुल पद के लिए इसमें नॉन ITI वाले भैया लोग भरेंगे। ये तो नॉन ITI का ट्रेड के लिए वैकेंसी थी। इसके अलावा और भी जो जानने वाली बात है आगे बढ़ के आपको बताते हैं कि देखिए इसमें जो आरक्षण की जो बात है, आरक्षण आपको कितने कितने परसेंट है वो भी इसमें काम करता है। देखिए यहाँ पर ये चार्ट आप समझ लेते हैं कि आरक्षण के लिए कितने कितने, ये नहीं थोड़ा सा इधर आते हैं, ये ये देखिए एससी के लिए पंद्रह परसेंट, एस टी के लिए सात पॉइंट पाँच परसेंट, ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट, ईडब्ल्यूएस के लिए दस परसेंट आपको आरक्षण इसमें मिल जाता है। इसके अलावा जो भी आपको आरक्षण के लिए पेपर चाहिए होता है, कास्ट सर्टिफिकेट, कैटेगरी सर्टिफिकेट वगैरह, आप इस चीज़ों को, तमाम चीज़ों को आप बनवा लेंगे, करंट अवस्था में आपको चाहिए। शैक्षणिक एवं तकनीकी योग्यता के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए स्पष्ट रूप से, तो नॉन ITI सीट के लिए क्या लिखा हुआ है आपको पढ़ के हम सुनाते हैं। मैट्रिकुलेशन अथवा टेन प्लस टू यानी कि मैट्रिक या दो इंटर परीक्षा पाली प्रणाली में हाई स्कूल समकक्ष परीक्षा में पचास परसेंट या उससे अधिक अंक के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। यानी कि आपको पचास परसेंट कम से कम, यदि आप पाँच सौ कुल मार्क्स का था आपको तो ढाई सौ नंबर या उससे आपको ज़्यादा यदि है तो इसके फॉर्म को आप फिल कर पाएंगे। और वो भी आप छब्बीस, देखिए मार्च दो हज़ार बाईस से पूर्व आपके छब्बीस मार्च पहले से यदि आपके पास सर्टिफिकेशन आ गया है तो इसके फॉर्म को आप भर सकते हैं, नहीं तो आप नहीं भर सकते हैं।
ITI सीटों के लिए क्या लिखा हुआ है, मैट्रिकुलेशन अथवा टेन प्लस टू परीक्षा प्रणाली में पचास परसेंट के अंक के साथ आपका जो भी ट्रेड आप किए हैं उस ट्रेड से संबंधित आपका सर्टिफिकेशन होनी चाहिए। और जो भी सर्टिफिकेशन आपका टेंथ या ट्वेल्थ के साथ जो ITI वाली बात करते हैं वो भी आपको छब्बीस तीन तक, यानी यदि आप ITI पास वाले फॉर्म भरेंगे तो आपको ITI के जो सर्टिफिकेशन है वो आपको छब्बीस तीन तक होनी चाहिए। यदि आप नॉन ITI वाला करेंगे तो आपको वो भी छब्बीस तारीख तक आपको होनी है। इसके अलावा और भी जो कंटेंट आपको भी जानना जरूरी है उसके बारे में आपको बताते हैं। देखिए, उच्च शैक्षणिक योग्यता का कोई वेटेज नहीं दिया जाएगा। बहुत सोचते हैं कि भैया हमने तो बी ए एम ए कर लिए हैं उसका आपको फ़ायदा मिलेगा, नहीं, उसका फ़ायदा आपको नहीं मिलने वाला है। आप टेंथ पास हैं और यदि पी एच डी कर लिए बराबर आपके लिए है। उसके अलावा आपको एन सी बी टी और एस सी बी टी दोनों से आप फॉर्म भर सकते हैं, कोई बात बड़ी नहीं है। लेकिन 26 मार्च से पहले इसके एप्लीकेशन, इसके आपको रिजल्ट उपलब्ध होने चाहिए। 26 के बाद आपके लिए कोई काम का नहीं होगा। इसके अलावा जो और भी चीज़ें हैं, देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, जो कि आयु की बात हम लोग कर लेते हैं। आयु आपका 26 अप्रैल 2022 तक में आपको कम से कम 15 वर्ष और अधिकतम आपको 22 वर्ष होनी चाहिए। कम से कम आप 15 वर्ष के हों नॉन ITI के लिए, और ITI के सीट के लिए भी आपको लगभग वही बात है, 15 वर्ष से लेकर के 2 साल ज़्यादा इसमें 24 वर्ष किया गया है। नॉन ITI के लिए 15 वर्ष तो उसमें मिनिमम है ये है, लेकिन 2 वर्ष ज़्यादा आपको मिल रहा है अधिकतम संख्या में, यानी नॉन ITI के लिए 22 वर्ष है और ITI पास के लिए 24 वर्ष रखा गया है। उसके अलावा welder ट्रेड एवं carpenter में अभ्यर्थी के लिए आयु सीमा जो है 15 से 22 वर्ष ही होगी। यानी ITI वाला में जो welder ट्रेड और carpenter ट्रेड जो दो ट्रेड है, इसमें आपको 15 से 22 ही रखा गया है, 2 साल का इसमें ज़्यादा नहीं दिया गया। आयु में छूट की जब बात कर लेते हैं हम लोग, एज में जो वरीयता है इसमें छूट की बात कर लेते हैं हम लोग, जो रिजर्वेशन है उसमें तो 5 वर्ष का मिल रहा है एससी बंधु, एससी के बंधु को, और 3 साल का जो कि ओबीसी के लिए, और दिव्यांग विकलांग वगैरह के लिए 10 वर्ष जो कि जनरल के लिए, एससी एसटी को 15 वर्ष, ओबीसी के लिए 13 वर्ष, जो कि सब फॉर्म में लगभग लगभग यही होते आते हैं। तो इसमें आपको जो छूट है वही बात है, 5 साल एससी एसटी के अप्लीकेंट को और 3 साल ओबीसी के अप्लीकेंट को इसमें एज में छूट दी गई है, जो कि एक्चुअल एज से, यानी कि यदि 22 वर्ष है तो 22 प्लस 27 कर लीजिए एससी एसटी को, 22 प्लस 3 25 कर लीजिए ओबीसी को। उसके अलावा दिव्यांग वगैरह के लिए देखिए इसमें जो भी आपके पेपर है सब चीज़ आपके पास सटीक होना चाहिए। कौन-कौन लोग भरेंगे यह भी दिया हुआ है कि इसमें एक तरफ का निचला अंग आंशिक रूप से क्षतिग्रस्त, यानी कंप्लीट जो है वो विकलांग नहीं हो, थोड़ा बहुत है तो चलेगा, नहीं तो दिक्कत है। यदि आप हमें डीक्यू सुन रहे हैं तो आप हमारे इस सेक्शन को पॉज करके पढ़िए, स्पष्ट हो जाएगी। हमको बारी बारी से पढ़ के सुनाएंगे तो बहुत सारा हमारा सब्सक्राइब वीडियो स्किप कर जाएंगे, इसीलिए हम ही इस सेक्शन को स्किप कर जाते हैं।
चयन का प्रकार क्या है? उपरोक्त विधियों में नामांक नामिका बनाने हेतु यानी कि मेरिट बनाने हेतु अभ्यर्थियों के मैट्रिकुलेशन परीक्षा में प्राप्त अंक के प्रतिशत का आधार न्यूनतम 50% मेरिट और नॉन ITI के लिए जो है उसके लिए भी आपको और ITI कुल मिलाकर के आपको हम यदि अपनी भाषा में समझाएं आपको तो ITI वाले के लिए क्या है, मैट्रिक और इंटर का दोनों का एवरेज मार्किंग करके मार्क्स के बेसिस पे बनेगा। और यदि नॉन ITI है उसके भी, उसको तो ITI है नहीं तो उसको टेंथ के बेसिस पे उसका जो है मेरिट बनेगा। प्रशिक्षण की बात करें तो प्रशिक्षण आपको वहीं बनारस में दी जाएगी। देखिए इसके बारे में यहाँ पर आप उसको पॉज करके पढ़ सकते हैं, जो कि ITI के रूल, सॉरी अप्रेंटिसशिप के रूल के हिसाब से वहाँ पर आपको प्रशिक्षित किया जाएगा। आवेदन करने के संदर्भ में जो सामान्य दिशा निर्देश है इसको आप पढ़ सकते हैं। हालांकि इसका जो है चीज़ों के बारे में तो कंप्यूटर वाले जो कैफ़े वाले हैं वो लोग पढ़ेंगे, लेकिन इसमें कुछ कुछ चीज़ आपके जानने वाली बात भी है। देखिए आवेदन शुल्क की बात सौ रुपया मात्र है, यानी कि सौ रुपया आपको आवेदन शुल्क रखा गया है। उम्मीदवार को छब्बीस चार दो हज़ार बाईस यानी कि आपको जो डेट है पेमेंट का और फॉर्म रजिस्ट्रेशन करने का छब्बीस अप्रैल को पौने पाँच बजे शाम तक आप ज़रूर कर लें। और पेमेंट का माध्यम आपको debit, credit card, internet banking या फिर आपको यूपीआई भी हो सकता है। अप्रेंटिसशिप के तहत आवेदन करने वाले उम्मीदवार को सौ रुपये का भुगतान करना होगा और शुल्क भुगतान के लिए लागू सेवा प्रभारी को उम्मीदवार द्वारा ही वहन करना होगा। उसके अलावा आवेदन शुल्क सौ रुपये किसी भी दशा में वापस नहीं किया। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, दिव्यांग, महिला अभ्यर्थी को शुल्क का भुगतान अपेक्षित नहीं है। यानी कि देखिए ये जो है आपको कि जो एस सी एस टी बंधु है, डी क्यू है या फीमेल है, उसको पेमेंट नहीं लगना है। S C S T P W female को छोड़कर उम्मीदवारों द्वारा जमा न करने वाले आवेदन निरस्त कर दिया जाए। यानी कि यदि जो S C S T female D Q है उसके अलावा यानी कि जनरल ओबीसी के कैंडिडेट यदि हैं आप मेल में और पेमेंट नहीं करते हैं तो आपका आवेदन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि आपको यहाँ पर 26 अप्रैल को किया गया 2022 तक पौने पाँच बजे शाम तक, स्पष्ट रूप से फिर से हम बता दें आपको। इसके अलावा जो भी डिटेल आपको मिलनी है वो आपको ये वेबसाइट है W W W dot B L W dot Indian railways dot G O V dot in. ये BLW apprentice है, बहुत चर्चित अप्रेंटिस है। इसको आप यदि भरना चाहते हैं तो बेशक भर सकते हैं, अच्छा खासी इसमें आपको जो है प्रशिक्षण मिल जाने वाला है। उसके अलावा इसके जो दस्तावेज वगैरह अपलोड करने की बात हम लोग करते हैं तो जो जेपीजी फॉर्मेट में, बीएमपी फॉर्मेट भी कर सकते हैं। 100 से 200 के बी के बीच में इसके जो पेपर वगैरह है उसको आपको देने पड़ेंगे। उसके अलावा कौन-कौन से पेपर आपको देने पड़ेंगे यहाँ स्पष्ट रूप से उन्होंने लिख दिया, ताकि आपको जब जाएंगे फॉर्म करवाने के लिए तो आपको सबके साथ में लेके चलेंगे आप। तो हाई स्कूल समकक्ष यानी कि टेंथ सम के समकक्ष जो आपके पास पेपर है, मार्कशीट वगैरह उनका लेके जाएंगे। अंक जो ITI के जो अंक पत्र है या प्रमाण पत्र है वो भी आप साथ में लेके जाएंगे। यदि आप एस सी एस टी या डी क्यू हैं तो आप उसका भी सर्टिफिकेशन आप लेके जाएंगे। साथ में दिव्यांग यदि है तो उसका सर्टिफिकेट यहाँ पर स्पष्ट रूप से बोला जा रहा है यदि आप लेके जाएंगे। यदि आप एक्स सर्विसमैन हैं तो उसका भी लेके आप वहाँ पर जाएंगे। उसके बाद आवेदन शुल्क का विवरण पोर्टल में अवश्य भरें और अपलोड करें। कहने का मतलब फॉर्म में आपको आवेदन शुल्क पहले करने पड़ेंगे, उसका डिटेल्स भी आपको फिट करना है कि आपने फॉर्म का पेमेंट किया है। फोटो के बारे में लिखा हुआ है यहाँ स्पष्ट रूप से चार सेंटीमीटर गुना पाँच सेंटीमीटर आकार का फोटो आपको पासपोर्ट साइज, बैकग्राउंड आपका सफ़ेद होना चाहिए और उसमें नाम एवं दिनांक सहित आपका होना चाहिए। टोपी या फिर चश्मा आप उसके फॉर्म फोटो में नहीं पहन सकते हैं। नीचे में आपका फोटो के नीचे में नाम और आपका डेट ऑफ पिक्चर होना चाहिए। उसके अलावा आठ कॉपी आप भविष्य के लिए भी रख लें, आपको यही फोटो बाद में भी काम आएगा। ट्रेनिंग हेतु उम्मीदवार का जो जो कि लिस्ट है, जो मेरिट लिस्ट आपको इस वेबसाइट पर पब्लिश कर दी जाएगी, वो वहाँ से आप बाद में उसको देख पाएंगे। उसके अलावा जो और भी डिटेल्स है इसमें शायद आपको जानने वाली बात नहीं है, क्योंकि यही चीज़ को रिपीट किया गया अंग्रेज़ी मीडियम में। इससे पहले उसको हम हिंदी में आपको समझाएं। ऑर्डरली जो भी चीज़ें आपको जाननी है ITI और Non-ITI पास जो ये वैकेंसी है उसके बारे में, उस चीज़ों को यहाँ पर अंग्रेज़ी में दिया गया। यदि आपको अंग्रेज़ी ज़्यादा आती है, इंटरेस्टेड है, इसको भी आप पढ़ के समझ सकते हैं। वही चीज़ को यहाँ पर रिपीट किया गया है। वैकेंसी के बारे में यहाँ पर कुछ अलग से नहीं लिखी गई है। तो तमाम जो भी जानकारी आपको मिली है शायद हमारे मार्फत से, शायद आपको अच्छा ही लगा होगा। यदि लगा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए अभी भी, और नोटिफिकेशन के ऑल बेल को जरूर दबा लीजिएगा और दूसरे ग्रुप में दूसरे दोस्तों का भी शेयर कर ताकि वो भी इसके इन्फॉर्मेशन को प्राप्त कर सके। और हमारे आने वाली वीडियोज़ को भी आपको प्राप्त करना है तो चैनल को जरूर जरूर नोटिफिकेशन को दबा ले ताकि आपको और नेक्स्ट टाइम की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।